कि अब लोग कर रहे हैं क्लास एट साइंस फर्स्ट चैप्टर डैट इस क्रोग प्रेडक्शन एंड मैनेजमेंट चलिए हमने थोड़ा सा चैप्टर शुरीड कर लिया था अब हम लोग नेक्स्ट कंटेन्यू करते हैं हम लोग आ गए हैं प्रेपरेशन ओफ स्वाइल स्वाइल की प्रेपरेशन पे और प्रेपरेशन ओफ स्वाइल बेसिकली है क्या चीज़ है यह हमारे अगरी कल्चर प्रेक्टिस के जो टोटल सेवन पार्ट से उन में से फस्ट पार्ट है प्रेपरेशन ओफ स्वाइल तो वह हम लोग स्टेडी आउट कर रहे हैं प्रेपरे soil and loosen it. सबसे important जो काम agriculture में वो क्या है? कि soil को turn करना. Turn मतलब होता है जैसे उसका अउपर वाला हिस्सा, इदर उदर left, right या नीचे कर देना और नीचे वाला हिस्सा उपर कर देना. और उसको lose करना. Lose मतलब ढहिला कर देना. This allows the roots to penetrate deep into the soil. इससे क्या होता है? जो आपकी फसल का root होगा, जड़ होगी, वो गहरे मतलब मिटी के अंदर जा सकती है. The loose soil allows the roots to breathe easily even when they go deep into the soil. अगर मिटी ढहिली होती है, loose होती है, तो वो roots को breathe करने में भी असानी पहुँचाती है. चाहे वो soil के deep ही क्यों न चली गई हो. इसका मतलब क्या है कि loose करने से जो soil है, loose कर देंगे तो उससे जो फसल के कोई भी आप लगा रहे हो, तो उसकी जो roots है, वो breathe, उनको सांस लेने में असानी होती है. Why does the loosening of soil allow the roots to breathe easily? Soil को loose करने से breathe करना असान क्यों हो जाता है roots को? ये question पूछा हुआ है और इसका answer हमें दिया हुआ है आगे. The loosening soil helps in the growth of earthworm and microbes present in the soil. जो आपकी soil होती है, जो loose soil होती है, वो help करती है कि इसमें earthworms, गड़ोए और छोटे-छोटे के टानों या पाइबोस्ते organisms को growth करवाने में जो की soil मिट्टी के अंदर present होते हैं. These organisms are friends of the farmer since they further turn and loosen the soil and add humus to it. ये organisms फार्मर के friends होते हैं, क्योंकि ये मतलब किसानों की help करते हैं ताकि मिट्टी को turn कर सके, इदर उदर पलटी दे सके और soil को lose भी करवाते हैं, ढीला भी करते हैं और humus add करते हैं. humus क्या होता है कैसा organic material जो decompose हो रहा होता है? तो उससे क्या होता है? Decompose वाला material soil की nutrition पापर बढ़ा देता है और जो भी आप उसके अंदर पसल उगाऊँगे उनको वो nutrition दुबारा मिल जाता है. But why the soil needs to be turned and loosened? लेकिन soil को turn करना और उसको धिला करना जरूरी क्यों है? You have learned in the previous classes that soil contains minerals. आपने पिछली क्लास में पढ़ा है कि विट्टी में बहुत सारे minerals होते हैं, water, पानी होता है, air, हवा and some living organisms. और कुछ चीज़े होती है, organisms जो जिन्दा होते हैं. In addition, dead plants and animals get decomposed by soil organisms. जो मिट्टी के अंदर organisms होते हैं, वो plants और animals को decompose कर देते हैं, जो उस area में मर चुके होते हैं. In this way, various nutritions in the dead organisms are released back into the soil. तो जो organisms जो dead मर चुके होते हैं, उनके अंदर के जो nutrition हैं, वो दुबारा soil को मिल जाते हैं. These nutritions are again absorbed by the plants. और फिर nutrition को plants दुबारा take over कर लेते हैं through the soil. Since only a few centimeters of the top layer of soil support plant growth, क्योंकि soil की जो top वाली ले रहे हैं, वो कुछ centimeter वाली ही होती है, जो plant की growth को support करती है. Turning and Loosening of soil brings the nutrient rich soil to the top. तो इसे जो nutrition के साथ soil वरी होती है, वो उपर टॉप तक आ जाती है. अगर उसे turn किया जाता है और loose किया जाता है, so that plants can use these nutrition. और ये plants in nutrition को use कर सकते हैं. Thus, turning and loosening of soil is very important for cultivation of crops. तो इस तरीके से soil को turn करना और loose करना बहुत जरूरी है. Crops की, मतलब अगर आप उसको खेती करना चाते हो, पसलोप की तो उसके लिए बहुत जादा जरूरी होता है. The process of loosening and turning of the soil is called dealing or fluffing. तो ये process के दो नाम हैं, इसको dealing भी बोल सकते हैं और fluffing भी बोल सकते हैं. यारि कि, जिस process में soil को loose किया जाता है और turn around किया जाता है, the process is called dealing or fluffing. This is done by using a pluff, ये कहल के द्वारा होता है. Pluffs are made of wood or iron, ये या तो ये लकड के बने होते हैं या फिर ये लोहे के बने होते हैं. If the soil is very dry, अगर soil जो मिट्टी है बहुत जादा पुश्क है, it may need watering before pluffing, तो उसके अंदर हल्च लाने से पहले उसे पानी देना जरूरी है. The plucked field may have big clumps of soil called crumbs, जो आपका खेद आपने प्लक कर दिया है, उसमें हो सकता है कि मिट्टी के बड़े-बड़े clumps आप बोल सकते हो, गड़े से, मैं आपको पिक दिखाऊँगा, एक मिनिट. तो आप देख सकते हो, आपके स्क्रीन के उपर, इनको हम लोग crumbs बोलते हैं. जब डुले आप बोलनोंग देखो, इतने बड़े बड़े, बड़े, मोटे-मोटे होते हैं हमें ठीके, ठीके, थीके, तो इन चिज़ों को KRUMS सुभते बोलते हैं हम लोग, ठीक ये चीज़े हैं जो आनों ने लिखा है. तो उनको बड़े-बड़े जो टुकड़े होते हैं सोल के उनको हम लोग करम्स को होते हैं इन टुकड़ों को तोड़ना जरूरी है लेबलिंग दफिल्ड इस बेनेफिशल पोर सॉइंग एस वेल एस फोर इरिगेशन अब field को level करना जरूरी है कि धलान ने जरूरी है इस से क्या फाइदा होता है इस तो बिजाई में benefit मिलता है और सिजाई यानि पानी में भी help मिलती है labeling of soil is done with the help of leveler एक leveler का use करके हम लोग labeling कर सकते हैं sometimes manure is added to soil before tiling tiling करने से पहले मतलब soil की फल्टा गरने से पहले उसको loose करने से पहले खाद add कर दी जाती है this helps in proper mixing of manure with soil और बाद में फिर pluffing की जाती है इससे जो manure होती है वो proper soil के साथ mix हो जाती है the soil is moistened before sowing और मिट्टी को गीला किया जाता है उसमें कुछ भी उगाने से पहले बीज डालने से पहले उसे moisture यानि पानी पिया जाता है agriculture implements अब agriculture में क्या-क्या implements किया जाएगा उसकी बात आएगी before sowing the seeds, बीज उगाने से पहले it is necessary to break soil clumps to get better yield जो बड़े-बड़े मिट्टी के डले है उनको तोड़ना जरूरी है ताकि एक अच्छी पैदावार मिल सके this is done with the help of various tools ये अलग-अलब tools के साथ की जाती है the main tool used for this purpose are fluff, o and cultivator जो main मतलब यूज के जाते है तो tools के लिए वो हल है o है cultivator है तो हूँ और cultivator मैं आपको दिखाता हूँ, just a minute तो आप लोग प्लफ तो पता ही आपको की हल जैसे आपको यहाँ पे पिक्चर में भी दिखा रखा है दो बलद के साथ यहाँ पे किया जा रहा है उसके बाद हूँ हाँ शब्दा है, आप आप स्क्रीन में देख सकते हो यह आप लोगों को एक दिख रहा है, एक tool दिख रहा है तो यह आपका खुर्पा type, you can say like that थोड़ा सा तो वो चीज हो गई, खुर्पे का हलाकि जो मतला handle होता है वो small होता है और एक cultivator है, this is machinery part तो इसके थू मतलब क्या किया जाता है हमारा मतलब जो मिट्टी के डले होते है उनको small size में तोड़ा जाता है यह आप बोल सकते हो उसके बाद Pluff This is being used since NCA times for tiling the soil adding fertilizers to the crops removing the weeds and turning the soil तो अब तीनों के बारे में हमें थोड़ा थोड़ा idea दिया जा रहा है Pluff के बारे में क्या है यह कहते है पुराने time से use किया जा रहा है soil की tiling के लिए fertilizers को add करने के लिए फसल में, weeds को remove करने के लिए और soil को turn देने के लिए This is made of wood and is thrown by a pair of bulls यह लकड़ी का बना होता है और उसको bulls दो बल्द का मतलब एक दो बल्द का एक जोड़ा इसको खीचता है और other animals या दूसरे animals जैसे horse गोड़े या camel उठ भी हो सकते हैं इसके पास इसमें एक बहुत स्ट्रॉंग ट्रैंगल शेप का आईरन स्ट्रिप लगा होता है जिसको प्लब शेयर बोलते हैं जो इन्होंने डाइग्राम के थो आपको समझाने की कोशिश भी की हुई है प्लब शेयर यह वाला पार्ट अधिस पाला पार्ट आपने देखा भी होगा इससको उसका प्लब शेयर ट्रैंगुलर इसका शेप होता है तब में पार्ट ओफ पता लॉप इस आ लॉप लॉप फुट विचिस पाल्ड़ प्लाफ शाप्ट और जो प्लफ का मेन पार्ट है वो एक लंबी लोही का लकडी का लोग होता है गठा यू कैंसे लाइक डाट जो की हम लोग को प्लफ शाफ्ट के नाम से जानते हैं पिक में आप देख सकते हो यह जो आपको लोग दिखाई दे रहा है लकडी का इस इस कॉल्फ शाफ्ट यह आपके यहां पे है और यह आप लोगों का जो नीचे वाला पार्ट है यह ट्राइंगुलर वाला पार्ट हो गया देख सकते हो यह जो आपका बीम है इसके साथ यह जो अपने अभी पड़ा है लग शाफ्ट उसको बांदा हुआ है एक का इंड तो मतलब कनेक्टेड है किसके साथ प्लफ शेर के साथ और जो अपना दूसरा एंड है इसका वह अपने कर दिया है बीम के साथ कनेक्ट कर दिया है बल्दों का एक जोड़ा और एक आदमी इनको असानी से प्लफ को मतलब हैंटल या प्रेट कर सकता है यह जो लकडी के प्लफ है आज के टाइम में बहुत तेजी के साथ लोहे बाले प्लफ के साथ रिप्लेस होते जा रहे हैं यह आपका जो डाइग्राम अपने देखा था इस इस काल्ड वू चलिए इनके बारे में देखते हैं क्या लिखते है इस इस इंपल टूल विच इस यूस्ट फोर रिमूविक वीड्स एंड फोर लूजिनिंग भी सॉय यह सिंपल टूल है जिसको वीड्स को दूर करने में वीड्स का होता है अन्वांटेड प्लांट्स होते हैं जो आपकी में प्रॉप के साथ उख जाते हैं उसे रिमूव करने के लिए एंड फोर लूजिनिंग भी सॉय और मिट्टी को धिला करने के लिए यूज करते हैं इसके पास एक लंबी रोड होती है जो लपड़ी की य इसके एक एंड पे फिक्स की होती है एंड वर्क्स लाइक ब्लेड और वो एक ब्लेड की तरह काम करती है इसको अनिमल्स के द्वारा पुल्याली की खीचा जाता है यह आप लोगों को डाइग्राम दिया गया है यह मेंट प्लेड है जिसको ब्लेड का आ गया है और इसके जिरू वीड्स को रिमूव किया जाता है वीड्स एंड पॉर लूजिनिंग भी सॉय थार्ड इस कल्टिवेटर कल्टिवेटर में क्या है नाओडेज लॉपिंग इस डन भाई ट्रेक्टर ड्राइवन फल्टिवेटर तो ट्रेक्टर से जो मतलब जुडा होता है जो आप लोग अपनी फिगर में देख रहे हैं सॉइंग होता है बीज उगाना सॉइंग इस एन इपॉर्टेंट पार्ट ऑफ क्रोप प्रडेक्शन जो आपका क्रोप प्रडेक्शन में सॉइंग ज्यानि की बीज ना एक important पार्ट है विफोर सॉइंग गुंद क्वालिट बीजने से पहले ये देखना जरूरी है कि जो बीज आपके पास है वो गुट क्वालिटी के हैं साफ है और हेल्थी है और उनकी जो बराइटी वो अच्छी होनी चाहिए फार्मर्स प्रेफर टू यूट सीड्स बिच आइव हाई ऐसे बीज मतलब प्रेफर किया जाते हैं जिनकी पैदावार जादा होती है वन डे आई सो माई मदर पुट सम ग्रैम सीड्स इन वैसल एंड पोर सम वाटर ओंड एक दिन देखा कि मेरी माता जी ने कुछ चने की बी सीड्स जो थे वो तैयरना शुरू कर देते हैं पानी के ऊपर आई वंडर्ड वाइस सम सीड्स फ्लोट और वाटर मुझे हरानी है कि कुछ शीड्स पानी के ऊपर क्यूं फ्लोट करने शुरू हुए अब एक जो कनक के दाने हैं उसका एक मुठी ले ले एंड इसको अच्छे से हिलाए वेट पॉर सम टाइम के लिए वेट करें आर देर सीड्स विच फ्लोट और वाटर क्या यहां पर कोछ शीड्स हैं जो पानी के ऊपर तैरते हैं वुट दीज भी लाइटर और हैवियर दैन दोज विच सिंक क्या यह पानी से मतलब लाइटर है या हैवियर है जो मतलब की सिंक हो गए जो बीज पानी से नहीं जो बी पतलब कहना क्या चारा है कि जो शीड़ फ्लोट कर रहे थे पानी के उपर वो कहता हलके थे या भारी थे उन सीड़ के कंपेर में जो की सिंग्यानी की टूप गए और वो हलके क्यों थे डैमेज सीड्स बिकम बोलो अब उनकी हमें रीजनिंग बता रहे हैं जो भीज खराब ह पानी के उपर फ्लोट करना शुरू कर देते हैं तो इसका मतलब क्या जो अच्छे शीड्स होंगे वो आपके डिप हो जाएंगे यानि कि सिंक हो जाएंगे लेकिन जो शीड डैमेज होगा वो फ्लोट करेगा इस बूद मैथ्ट पोर सेपरेटिंग गूद हेल्टी सीड्स यह एक बहुत अच्छा तरीका है अच्छे हेल्दी सीड्स को डैमेज सीड्स से अलग करने का सब्सक्राइब करना है कि किन किन टूज से हम लोग बीज को बीज सकते हैं चलिए थोड़ा सा पढ़ते हैं ट्रैडिशनल टूल पहले पारंपरिक टूल जो मतलब की नॉर्मली यूज केरते थे पुराने टाइम में उनकी बात होगी यूज को बीज को बीजा जाता है आपको दो से तीन पाइपों से उनको पास करवाना होता है जब वो एक पर परनल के अंदर बढ़ जाते हैं और उनके जो एंड्स होते हैं वो शार्प होते हैं मतलब बहुत जादा नोकीले यूज के से लाइक टाइप टिक्खे होते हैं इस एंड्स पाइर से इंटो इस सॉयल यह जो एंड्स होने दीक्खे होने की वजह से सॉयल के अंदर मतलब दूश जाते हैं और वहां पे बीज को प्लेस कर देते हैं अगला है मतलब सीड्रील जो आपके दिखाए हुई है नाओडेश दसीड्रील इस यूज किया जाता है ट्रैक्टर की हैं से भीज नहीं के दिये इस सोंगा सीड्स उनिफॉर्मली अटिक्वर डिस्टेंस एंड़ यह बीजों को इक्वर डिस्टेंस पे उनिफॉर्मली औ अगर हम लोग बीज की हैं मतलब सीड्रील की है से लीजते हैं तो लेबर और टाइम दोनों बच जाते हैं देर इस नर्सरी नियर माइ स्कूल मेरे स्कूल के पास नर्सरी है I found that little plants were kept in small bags मैंने देखा कि छोटे-छोटे plants को small bags में रखा गया था Why are they kept like this? उनको ऐसे क्यों रखा गया Seeds of few plants such as paddy are first grown in a nursery कुछ plants के जो seeds होते हैं जैसे की पैटी हो गया वो पहले nursery में growth कराया जाते हैं When they grow into seedling जब वो young plant में convert हो जाते हैं They are transplanted to the field manually फिर उनको खेत में transplant यानि कि वहां पे उनको कर दिया जाता है Some forest plants and flowering plants are also ground in a nursery कुछ जो पोदे है plants and flowering plants उनको nursery में ही उदाया जाता है Appropriate distance between the seeds is necessary to avoid overcrowding of plants Beech के बीच में distance होना बहुत जरूरी है ताकि plants की overcrowding यानि कि उनके बीचे अगर gap कम होगा तो इससे क्या होगा उनको जो nutrition है वो properly नहीं मिल पाएगा This allows plants to get sufficient sunlight, nutrition and water from the soil अगर distance appropriate होगा तो इस उनको sunlight भी proper मिलेगी Nutrition भी proper मिलेगा और water भी proper मिलेगा soil से At times of few plants may have to be removed to prevent overcrowding कई बार क्या होता है कि कुछ plants को remove भी करना पड़ता है ताकि overcrowding ना हो सके तो यहां तक हम लोग अपना आज का session over करते हैं Thank you for watching the video कर दो एंदिये प्राषगा झाल प्राषब झाल झाल